Welcome friends, आपके नए schedule के अकॉर्डिंग आपकी क्लास, जैसे कि आपने देखा होगा नया schedule आपका पाँच मार्च को अपडेट कर दिया गया था। और एक बहुत बड़ी बात यह है कि अब आपकी जो क्लास थी ज्वाइनिंग की वो बिल्कुल फ्री कर दिया गया है, कोई भी ज्वाइनिंग चार्ज नहीं, बिल्कुल फ्री। ओनली आपको अगर स्पेशल क्लास करना है, स्पेशल सुविधाएं लेना है, जैसे कि आपके नंबर पे डायरेक्ट सभी लिंक दिया जाए, जिस टॉपिक में आपको प्रॉब्लम हो वो टॉपिक आपका क्लियर किया जाए, उस टॉपिक की क्लास आपको दिया जाए और पीडीएफ फाइल आपको दिया जाए, बाकी पीडीएफ फाइल से आपको क्वेश्चन आंसर दिए जाएं, परीक्षा में आने वाले महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताए जाएं, और भी बहुत सारी सुविधाएं जो कि आपको मिलती हैं उसमें आप देखेंगे पूरा टर्म एंड कंडीशन आपको मिलेगा, तो उसके लिए आपको ज्वाइन करना होगा। बाकी सभी साधारण क्लास जो है यूट्यूब पर जो पहले आप लोग ज्वाइन करते थे फाइव हंड्रेड पे करके, अब कुछ भी नहीं करना, बिल्कुल फ्री टोटल। आप चैनल को Subscribe करें, नोटिफिकेशन ऑन रखें, यानी बगल में जो बेल बटन होती है, फिर आपको सब मिलेगा। तो D El Ed second semester में हम आज देखेंगे मध्यकाल। मध्यकाल को स्वर्ण युग के नाम से भी जाना जाता है। इसकी टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो चार सौ ईस्वी से लेकर के बारह सौ ईस्वी तक ये माना जाता है। इस काल को स्वर्ण काल क्यों माना जाता है? क्योंकि इस काल में महान गणितज्ञ आर्यभट्ट जैसे अपने महत्वपूर्ण खोजों को प्रकट किया था। तो आइए बात करते हैं क्या है गणित का स्वर्ण युग कहा जाने वाला ये मध्यकाल। इस काल में आर्यभट्ट, श्रीधराचार्य, भास्कराचार्य, महावीराचार्य जैसे महान और श्रेष्ठ आदरणीय सम्मानित गणितज्ञ प्रकट हुए थे इस काल में। और इतना ही नहीं, अब इसके बाद हम देखेंगे एक एक गणितज्ञ के बारे में उन्होंने क्या खोजा था मध्यकाल में। जैसा कि आप डीएलएड के लिए पढ़ रहे हैं, जरूरी नहीं कि ये डीएलएड के लिए हो, ये सभी के लिए महत्वपूर्ण है, आल परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। आपकी जनरल नॉलेज है गणित के बारे में, बिल्कुल गणित में आपको गणितज्ञ बनना है इसको पढ़ के। देखिए आर्यभट्ट के बारे में पहले बात करेंगे। गणित की मूल क्रियाएं, घात क्रिया जिसे पावर बोलते हैं ना, और क्षेत्रफल यानी एरिया, आयतन अर्थात वॉल्यूम, क्षेत्रीय बीजीय सर्वसमिकाएं, अंतर्ती समीकरणों की खोज की थी। मतलब ये सारे महत्वपूर्ण खोज इन्होंने, किसने, आर्यभट्ट जी ने स्वर्ण युग या मध्यकाल में किया था। आपसे ये सवाल पूछा जा सकता है परीक्षा में कि समीकरणों की खोज किसने किया था। ऑप्शन दे दिया जाएगा, आर्यभट्ट ने किया था, शंकराचार्य ने किया था और महावीराचार्य ने किया था, भास्कराचार्य ने किया था। तो आप क्या लगाएंगे, आर्यभट्ट ने किया था। और इतना ही नहीं, पाई का मान तीन दशमलव एक चार एक छह लगभग में जो होता है, इसकी भी खोज आर्यभट्ट ने मध्यकाल में ही किया था। आपसे ये भी सवाल पूछा जा सकता है कि पाई के मान जो है three point one four one six का खोज कब हुआ था। समझ रहे हैं ना हमारी बातों को।
इसके अलावा अंकन पद्धति की खोज भी इसी मध्यकाल में ही हुई थी। अभी हम बात करेंगे महावीराचार्य, भास्कराचार्य, श्रीधराचार्य और आर्यभट्ट के कुछ और महत्वपूर्ण खोजों के बारे में। इस क्लास को पूरा देखिएगा, सब कुछ समझ में आएगा, एकदम क्लियर होगा, हमारी जिम्मेदारी होगी। उसके पहले लेकिन अगर क्लास को भी तुरंत लाइक कर देते हैं तो ज़्यादा अच्छा होगा और वो तुरंत कर लें जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना हो और फिर आपको क्लास मिलती रहे। और हाँ, अगर आप स्पेशल क्लास चाहते हैं तो ऊपर दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करें। गणित सिखाने की संपूर्ण गारंटी के साथ क्लास ज्वाइन करें। चलिए देखते हैं आगे कुछ महत्वपूर्ण खोजें। इसके बाद देखिए, इसमें हम जो बात कर रहे थे कुछ और भी गणितज्ञ के बारे में देखेंगे। जैसे मध्यकाल के अंतर्गत आते हैं भास्कर प्रथम। भास्कर दो हैं, ध्यान दीजिएगा। भास्कर प्रथम, इनका जो काल था वो छह सौ ईस्वी के आसपास। इन्होंने क्या क्या किया था, अपनी पुस्तक जिनके नाम इधर दिए गए हैं, महाभास्करीय और आर्यभट्टीय भाष्य तथा लघु भास्करीय, इन पुस्तकों का क्या किया था इन्होंने, मॉडिफाई किया था, मतलब अपडेट किया था। इनको बनाया नहीं था इन्होंने। क्यों? क्योंकि ये आर्यभट्ट द्वारा प्रतिपादित पुस्तकें हैं, इनको इन्होंने विस्तृत तथा विकसित किया। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आर्यभट्ट द्वारा लिखित आर्यभट्टीय भाष्य पुस्तक का विस्तृत एवं विकसित वर्णन किसने किया? तो भास्कर प्रथम ने किया था छह सौ ईस्वी के आसपास में। ठीक है। दूसरे जो गणितज्ञ आपके आते हैं वो हैं ब्रह्मगुप्त। ब्रह्मगुप्त ने छह सौ अट्ठाईस ईस्वी के आसपास में समकोण त्रिभुज के सल और सूत्र का विस्तृत वर्णन किया था। ये सब कब किया गया था? मध्यकाल में, जिसका समय चार सौ ईस्वी से लेकर बारह सौ ईस्वी तक है। इतना ही नहीं, यहीं पर नहीं थमा ये सिलसिला। महावीराचार्य ने आठ सौ पचास ईस्वी में गणित सार नामक पुस्तक की रचना किया और इस गणित सार नामक पुस्तक की विशेषता ये थी कि इसमें बहुत गणित के इंपॉर्टेंट टॉपिक को बताया गया और अपडेट किया गया। एल सी एम का आधुनिक नियम यानी कि मॉडर्न रूल ऑफ L C M इसी गणित सार नामक पुस्तक में दिया गया। ठीक है, एल सी एम आपने पढ़ा होगा। और इतना ही नहीं, एक बहुत ही महत्वपूर्ण और रोचक तथ्य है कि एल सी एम का पहली बार प्रयोग यूरोप में पंद्रह सौ ईस्वी में किया गया था। कहाँ किया गया था? यूरोप में सन पंद्रह सौ ईस्वी में किया गया था। इसके आगे हम आपको कुछ बताएंगे, वीडियो को रोक करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिनको जिनको लिखना है, और क्वालिटी क्लास की चेंज कर लें जिससे आपको क्लियर दिखे। पूरी क्लास देखिएगा, लाइक कर दीजिए, फिर आगे चलते हैं। आगे देखिए, श्रीधराचार्य, जी हाँ, श्रीधराचार्य एक ऐसा रामबाण नुस्खा लेके आते हैं कि आप अगर समीकरण हल करते हैं, द्विघात समीकरणों के मूल निकालते हैं, नहीं आता है तो कहते हैं भाई चलो श्रीधराचार्य लगा देते हैं। तो श्रीधराचार्य का सूत्र आप देखे होंगे, x equal minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. ये होता है ना मैथ में समीकरण के दो मूल निकालने के लिए। इतना ही नहीं, इन्होंने गणित में और भी बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया है, जिसकी यहाँ पर सारी व्याख्या कर पाना असंभव है। देखिए कुछ बताते हैं आपको उनमें से। नौछतिका तथा त्रिशतिका नामक ग्रंथ की रचना इन्होंने किया था, यानी कि श्रीधराचार्य ने कब किया था? स्वर्ण युग में किया था, मतलब मध्यकाल में। आपसे मध्यकाल ना पूछ करके स्वर्ण युग भी पूछा जा सकता है। स्वर्ण युग के किन्हीं तीन गणितज्ञों के नाम लिखिए, तो आप बता दीजिएगा कुछ भी तीन गणितज्ञ जो मैंने आपको बताया है, महावीराचार्य, श्रीधराचार्य और राजादित्य। हो गया ना तीन। आगे देखिए, राजादित्य ने लगभग बारह सौ ईस्वी में, यानी कि जब ये काल अंत होने वाला था, खत्म होने वाला था, तो इन्होंने कन्नड़ साहित्य में बहुत सारे गणित के ग्रंथ लिखे। और एक बात याद रखिएगा, इन्होंने अपना इतिहास भी बना दिया सबसे खास। वो क्या था कि कन्नड़ साहित्य में गणित का ग्रंथ लिखने वाले ये पहले विद्वान हुए थे। इसके पहले किसी ने कन्नड़ साहित्य में गणित का ग्रंथ नहीं लिखा हुआ था। और इन्होंने कन्नड़ साहित्य में अंक गणित, बीज गणित तथा रेखा गणित का अध्ययन किया और उसके बारे में विस्तृत गहराई से समझाया और पुस्तक तैयार किया, जिनमें कुछ किताबें हैं व्यवहार गणित, क्षेत्र गणित, व्यवहार रत्न और जैन गणित के साथ साथ सूत्र टीकोदाहरण और त्रिसुते, ये कुछ खास हैं। अभी इनके हम और भी कुछ पुस्तक के बारे में दिखाते हैं, कुछ ग्रंथ जो कि इस समय में इन्होंने लिखा हुआ था कन्नड़ में, तो उनको भी देख लीजिएगा। इस क्लास को पूरा देखिएगा। देखिए, समकोण त्रिभुज में कर्ण पर बना वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। आपने देखा होगा, इसे बोलते हैं पाइथागोरस की प्रमेय। जब हमें त्रिभुज की कोई दो भुजा दी होती है, आपने देखा होगा त्रिकोणमिति में, चाहे वो कक्षा दस की हो या कंपटीशन लेवल की हो, इसमें अगर हमें आधार और लंब दिया होता है तो हम कर्ण निकाल लेते हैं इस सूत्र की सहायता से, जिसे शार्ट में आप लोग लिखते हैं एसी का स्क्वायर इक्वल ए बी का स्क्वायर धन बी सी का स्क्वायर। इसका यही मतलब हुआ जो एक लाइन लिखी गई है, ठीक ना। तो इसकी भी खोज इसी स्वर्ण युग में ही हुआ था।
और दो दिए गए वर्गों के योग और अंतर के समान वर्गों की रचना करना। फिर से समझिएगा, दो दिए गए वर्गों के योग और अंतर के समान वर्गों की रचना करना, मतलब दो वर्ग दिया गया उसका योग करिए और फिर योग करने के बाद क्या, उसकी रचना करिए जो आए योग करने पर, और अंतर का भी उसी तरह से। और वर्ग को आयत और आयत को वर्ग में बदलना, कर्णों द्वारा राशियों का क्या करना, वर्गमूल ज्ञात करना। कर्णों द्वारा राशियों का वर्गमूल ज्ञात करना भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है मैथ में। वृत्त को वर्ग में और वर्ग वर्ग को वृत्त में बदलना, मतलब वर्ग मतलब जानते हैं स्क्वायर, स्क्वायर को सर्कल में चेंज करना और सर्कल को स्क्वायर में चेंज करना। इसके अलावा शंकु और वर्तुल का घनफल ज्ञात करना, घनफल जानते हैं जिसे क्यूब बोलते हैं वही। और वृत्त की परिधि यानी सरकमफ्रेंस एंड सूची ज्ञात करना। इसके साथ साथ गोलक का घनफल ज्ञात करना, मतलब गोले का घन निकालना जिसे बोलते हैं, ठीक है। ये सभी खोजें इसी स्वर्ण युग में ही हुई थी और गणित का लगभग में ढेर सारा टॉपिक इसमें खोजा गया, उसको सिद्ध किया गया, प्रतिपादित किया गया। इस कारण से मध्यकाल को गणित का स्वर्ण काल कहा जाता है। आपसे पूछा जाए कि गणित का स्वर्ण काल कब से कब तक माना जाता है, तो एक मान्यता के अनुसार जो गणित का स्वर्ण काल है वो चार सौ ईस्वी से बारह सौ ईस्वी के मध्य माना जाता है। अगर आप लोग इस सारे मैटर की पीडीएफ फाइल प्राप्त करना चाहते हैं, यहाँ से नहीं लिख पा रहे हैं, तो आप nine seven nine three four eight eight four four eight पर मैसेज करेंगे और स्पेशल क्लास के अंतर्गत आपको इसकी पीडीएफ फाइल भी प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो आप पीडीएफ फाइल भी पा, पा सकते हैं, नहीं तो क्वालिटी चेंज कर लें सेटिंग से, बिल्कुल full H D quality video है, आप रोक रोक करके लिख भी सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, जैसी आपकी इच्छा वैसा आप कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अब आप लोग समझ गए होंगे। अगर कोई सवाल है तो आप लोग निसंकोच कमेंट करें, लेकिन ये क्लास खत्म होगी तब कमेंट करेंगे तो आपका जवाब तुरंत दिया जाएगा, ठीक है ना। क्लास खत्म होने के बाद, क्योंकि कुछ प्रॉब्लम की वजह से अभी हम आपका लाइव चैट नहीं पढ़ पा रहे हैं। अगली क्लास रात्रि दस बजे से डीएलएड फोर्थ सेमेस्टर की गणित, जैसे कि आप लोग अभी कंफर्म नहीं होंगे, नया नया schedule बना है, तो साढ़े नौ बजे से दस बजे के बीच आपकी डीएलएड फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर की क्लास होती है, जिसमें सोमवार, मंगलवार, बुधवार यानी Monday Friday and sorry Monday Tuesday और वेडनेसडे डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर होती है। उसके अलावा जो तीन दिन बचता है आपका थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे, उसमें डीएलएड सेकंड सेमेस्टर होती है। तो उसी अनुसार आज डीएलएड सेकंड सेमेस्टर की गणित थी। उसके बाद जस्ट उसी के बाद में दस बजे से लेके साढ़े दस बजे के बीच में सोमवार, मंगलवार, बुधवार यानी मंडे और Tuesday, Wednesday D El Ed third semester होती है, और बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार यानी कि थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे D El Ed fourth semester की गणित होती है। कब से? रात्रि दस से साढ़े दस के बीच में। तो इसको नोट कर लें, याद कर लें। अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन चेक करें, आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएंगे, आप सारा schedule कंफर्म कर सकते हैं। इसके अलावा आप कम्युनिटी टैब के अंतर्गत हमारे चैनल पर यानी कि आपके अपने PVR Study में सारी जानकारी को वहां से भी चेक कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं Prajkumar यदुवंशी फिर से आपकी अगली क्लास और नई उम्मीद के साथ अगली क्लास में रात्रि अभी दस बजे से फिर से आऊंगा। तब तक के लिए थोड़ा सा इंतजार करिएगा, कुछ रिपीट कर लीजिए। Thank you. अगली क्लास का इंतजार करिएगा, आपको मिल जाएगी लिंक उसकी, चैनल पे अगर जाएंगे तो होम पेज पे। Thanks for watching. फिर से मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में इन्हीं बातों के साथ। जय हिंद, जय भारत। इस वीडियो को शेयर करके जाइएगा, यही रिक्वेस्ट है आपसे और आप जरूर करिएंगे।